हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अंकित, आप देख रहे हैं study power point YouTube channel. दोस्तों एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UP POLYTECHNIC फर्स्ट ईयर के सेकंड सेमेस्टर इलेक्ट्रिकल, सिविल और केमिकल ब्रांच वालों के लिए एक सब्जेक्ट है जिसका महत्वपूर्ण सब्जेक्ट जिसका नाम है Basic Mechanical of Civil Engineering. यदि आप में बेसिक मैकेनिकल नाम है तो यह आपका वीडियो देखना चाहिए, ठीक है। आपके काफी डिमांड पे वीडियो का पार्ट नंबर 15 आज आ चुका है। आज की इस वीडियो को देखने से पहले सबसे पहले क्या क्या आज हम बताएंगे उसके बारे में डिटेल से समझ लो, ठीक है। सबसे पहले दोस्तों आज हम आपको बताएंगे, और ये अपने आप में एक चैप्टर भी है, इसका आपको ध्यान रहे। देखो कुंजी वाला एक चैप्टर है, इस चैप्टर का नाम कुंजी है यानी की, ठीक है। तो बड़ा टॉपिक इसलिए एक दिन में समाप्त, एक ही लेक्चर में समाप्त किया रहे, इसलिए वीडियो लंबी हो सकती है, इसका थोड़ा सा ध्यान रहे आपको। तो सबसे पहले की यानी कुंजी के बारे में जानोगे, फिर आप जानोगे टाइप्स ऑफ की, कहने का मतलब कि कुंजी के प्रकार क्या होते हैं। तो जो कुंजियां निकल कर आएंगी वो चार प्रकार की आएंगी। तो सबसे पहला दोस्तों आएगी sunk key, और जो sunk key होती है ये पांच या छह टाइप्स की होती है, इसका नाम मैं फटाफट से आपको बता देता हूं। सबसे पहले दोस्तों आती है आपके रेक्टेंगुलर sunk key, square sunk key, parallel sunk key, gib head sunk key और वुड रफ sunk key और फीदर sunk key. तो गाइस इतनी कुंजियां आती हैं sunk key के अंदर। दूसरी आती है दोस्तों saddle key. Saddle key के अंतर्गत दो कुंजियां आती हैं। सबसे पहला तो फ्लैट saddle key, दूसरा होता है हेलो saddle key, मतलब फ्लैट मतलब चपटी, हेलो मतलब खोखली वाली कुंजी, ठीक है गाइस। तीसरी कुंजी का नाम है जो मैं बताया टाइप्स में था, ठीक है, लेकिन कुंजी के जो टाइप्स के अंदर ये सब था, लेकिन मेन कुंजी जो है अगली है tangent key के बारे में जानेंगे। फिर इसके बाद गाइस जानेंगे हम लोग spline on shaft. ध्यान देना, पिछली बार का बोर्ड पेपर उठाकर देखोगे यहां से क्वेश्चन पांच नंबर का आया था। जी हाँ, एक दो नंबर नहीं, पूरे पांच नंबर का आया था। अगर इस कुंजी को समझ लिए, पूरा डिटेल्स में समझ लिए तो कभी भूल भी नहीं पाओगे। पूरी अच्छे से समझ लेना एक दो बार, अगर एक बार ना समझे तो दो बार वीडियो देख लेना, पूरी जानकारी मिल जाएगी। छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक कीजिए, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि फ्यूचर में आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। जी हाँ, तो चलिए दोस्तों बिना किसी देरी के आज की वीडियो शुरू करते हैं।
सो गाइस बैक अगेन, हम आ चुके हैं कॉपी पे। आज की इस वीडियो की जितनी सारी टॉपिक है हमने यहाँ पर आपके शेड्यूल बनाकर रख दिया है। आप देख सकते हैं इतनी सारी टॉपिक है, आज की इस वीडियो में पूरा अध्ययन करेंगे। ध्यान देना दोस्त, जब इतनी सारी टॉपिक तो वीडियो भी लंबी होगी, और जब वीडियो लंबी होगी तो अंत तक देखना होगा। अगर स्किप करके देखे ना गाइस तो हमारी गारंटी नहीं रहेगी। गारंटी इसलिए क्योंकि भाई बड़ा टॉपिक है तो बड़ा टाइम लगेगा ही, तो इसलिए यह लेसन से एक क्वेश्चन आने का तय है पांच नंबर का। पूरा पांच नंबर चाहिए तो ये वाला समझ लो क्या है, कुंजी के बारे में समझना है आपको। देखो कुंजी, कुंजी जानेंगे, फिर कुंजी की जानेंगे, फिर स्प्लाइन जानेंगे। ध्यान देना, जो कुंजी होती है ना, जब मतलब कहीं लगाया गया और वो टूट गई तो उसको क्या बोलते हैं, उसका ध्यान दीजिएगा। जब कुंजी टूट गई उसको कुंजी फेल बोलते हैं। ये नहीं कि टूट गई बोलते हैं, नहीं नहीं, उसको फेल बोलते हैं, फेल हो गई कुंजी, ठीक है। तो ये ध्यान देना, यूनिट टू चल रहा है आपका, इसका ध्यान रहे। कुंजी समझ लीजिए पहले क्या है, कुंजी होती ही क्या है और इसका उपयोग क्या है। देखिए ध्यान देना, ऐसा कहीं आपको नहीं मिलने वाला कहीं भाई, पूरे यूट्यूब पर भी सर्च कर लेना। देखो जो कुंजी होती है ना, एक धातु का टुकड़ा होता है। क्या होता है? एक धातु का टुकड़ा होता है जिसे दो गोलीय भागों को अस्थायी रूप से जोड़ने, ठीक है, टेम्प्रोरी जोड़ने के काम में आता है, अस्थायी रूप से, परमानेंट नहीं होता, टेम्प्रोरी, ठीक है, अस्थायी रूप से जोड़ने तथा या तथा छोड़ भी सकते हैं, अच्छी विस्थापन को रोकने तथा दोनों के बीच सापेक्ष गति रोकने के लिए उनके बीच में पिरोया जाता है। पिरोया मतलब लगा दिया जाता है। अब देखिए इसकी मदद से और भी क्या होता है, यह एक अस्थायी जोड़ प्रदान करता है, यानी टेम्पोररी जोड़ प्रदान करता है, ठीक है। यह जो होता है कुंजी जो आपकी होती, होती, होती है वह दोस्तों होती है मृदु इस्पात, ध्यान देना मृदु इस्पात जो आपका इस्पात होता है कास्ट आयरन, उसकी बनी होती है। यहाँ पे देखिए जो मध्यम कार्बन स्टील, ध्यान देगा मृदु इस्पात की या तो मध्यम कार्बन मतलब मिडिल, अ, कार्बन स्टील की या तो रॉड आयरन की, जिसे वर्थ आयरन भी कहते हैं, इस तरीके से रॉफ आयरन इत्यादि का हो सकता है। जो दोस्तों कुंजी होती है ना, कुंजी को इस प्रकार से बनाया जाता है कि जोड़े जाने वाले भागों, ध्यान दीजिए, जोड़े जाने वाले भागों या अंगों के विफल होने से पहले ही कुंजी विफल हो जाती है। विफल मतलब समझे ना, फेल हो जाती है। कुंजी को लगाने के लिए शाफ्ट तथा हब, जो शाफ्ट होता है और हब होता है, अभी हम बता देंगे शाफ्ट क्या होता है और हब क्या होता है, ठीक है। शाफ्ट तथा हब के मध्य स्लॉट, स्लॉट मतलब होता है खांचे, खांचे काटे जाते हैं। अब देखिए स्लॉट में जो आपका सॉफ्ट होता है, देखिए आपका सॉफ्ट में काटा जाता है, तो जो आपका मतलब सॉफ्ट में जो स्लॉट काटेंगे, सॉफ्ट में कांचा जो आपका सॉफ्ट होगा उसमें जो खांचा जो होगा काटा जाएगा उसको कुंजी सीट बोलते हैं। तथा हब यानी जो हब होता है उसमें काटा गया जो होता है उसमें कुंजी मार्ग कहलाता है। खांचे को काटने के लिए स्लॉटर, सेपर, ध्यान दीजिएगा हमने हिंदी में भी यहाँ लिख दिया है ताकि पढ़ने में कोई दिक्कत ना हो, सेपर तथा मिलिंग मशीन का प्रयोग किया जाता है। एक फिगर के माध्यम से समझ लो यार, ये देखो कुंजी इस तरीके से होगी, ये दिखाया गया थ्री डी वे में, थ्री डी डायग्राम में, इसलिए आपको ऐसा दिख रहा है, लेकिन नॉर्मल सी कुछ जनरली फॉर्म में होती है। मैं अभी आपको बता देता हूँ कि इस तरीके से होती है, एक एग्जाम्पल लेकर के। ये देखो, ये तो मान लो शाफ्ट है, ठीक है, ये आपका हब है, ठीक है, देखो ये आपका शाफ्ट है और ये हब है, देखो दोनों ठीक है, बिल्कुल सही है। अब देखो क्या करेंगे, इस चीज को ला करके हम इसमें ऐसे लगा देंगे। अब देखो क्या होगा, अगर मैं शाफ्ट को घुमाऊं, अभी इस पर कोई लोड नहीं लगा है, देखो दोनों साथ घूम रहे हैं, लेकिन अगर इस पर मैं लोड लगाऊंगा और इसको घुमाऊंगा, देखो इस तरफ फिसल रही है, मूव कर रही है, रोटेशन कर रही है। तो मैं क्या करूंगा दोस्तों, ये देखो पेन का मैं निकाल देना हूं, ये देखो निकल गई। तो अब मैं क्या करूंगा, ये जो दिख रहा है ना, यहाँ पे हम थोड़ा सा स्लॉट काटेंगे, मतलब क्या, खांचा बनाएंगे। और खांचा बनाने के बाद जो ये हमारा सॉफ्ट है और ये हब है, जो हब के बीच में क्या करेंगे, हम इसको लगा देंगे। और गाइस जैसे इसमें लगा करके मतलब थोड़ा सा यहाँ पे आघात पहुंचा देंगे हथौड़े की मदद से, इसमें जाकर फिट हो जाएंगे। आपने गाँव में अगर रहे होंगे तो पुल्ली वाला और सिस्टम जो पुल्ली से पानी निकालते हैं पहले, उसमें ये चीज़ देखी होगी। तो गाइस वही चीज़ यहाँ इस्तेमाल करते हैं। तो इस तरह लगा देंगे तो क्या होगा, ये दोनों साथ में चलेगा, फिसलेगा नहीं, इसीलिए आपका कुंजी का इस्तेमाल किया जाता है। ये फिगर बना लो, इसको समझ लो। अब यार चलो आगे कुछ बताता हूं। अब देखो हम लोग जान लेते हैं यार कि कुंजी कितने प्रकार की होती हैं और अब मतलब कितने प्रकार की होती है। तो हम लोग जो जानेंगे यहाँ पे वो यूज मतलब कार्य प्रणाली के आधार पे और बनावट के आधार पे हम लोग जानेंगे कि कुंजी कितने प्रकार की होती है। तो जो इसके आकार पे मतलब बनावट के आकार की अगर हम बात करें तो कुंजियां जो हमारी होती है सिर्फ चार प्रकार की होती हैं। सबसे पहली जो कुंजी होती है वह होती है sunk key, दूसरी होती है saddle key, तीसरी होती है tangent key और चौथा होता है spline on shaft key. Guys यही चार कुंजियां हैं। बता दूं कि पिछली बार एक क्वेश्चन यहां से बोर्ड पेपर में आया था, तो समझ रहे हो ना, और बहुत कठिन भी नहीं है। मैं कहूंगा जितनी भी कुंजियां मैं दिखाऊंगा सबका सिर्फ पांच पांच बार, ज्यादा नहीं, पांच पांच बार आज प्रैक्टिस करना, अगले हफ्ते जाकर के पांच बार और कर लेना, फिर महीनों में कर लेना, पेपर आ जाएगा तब तक काम हो जाएगा, भूलेगा भी नहीं। अब समझ लो की, देखो यहाँ बांट भी दिया, जो आपकी की होती है ना, देखो चार प्रकार में, sunk key, saddle key, tangent key, spline on shaft, वही। तो सबसे पहले हम लोग जानते हैं sunk key के बारे में। अब sunk key के अंतर्गत बहुत की आती है तो उनको भी जानेंगे, लेकिन sunk key का जो डिफिनेशन है उसको समझ लो। देखो जब कुंजी को आधा सॉफ्ट और आधा हब, यानी जो हब होता है, हब के खांचे में लगाया जाता है तो इसे sunk key कहते हैं। यह कुंजी जो होती है निम्न प्रकार की होती है। पहली कौन सी है? पहली दोस्तों है आपके रेक्टेंगुलर sunk key बोलते हैं, ध्यान देना रेक्टेंगुलर नाम रहेगा, शंख तो यहां से आ गया sunk key. देखो क्या होता है, इस तरीके से होगा चारकोर फॉर्म में। तो यहां पे टेपर होता है एक रेशियो सौ, मतलब इधर एक रहेगा तो इधर सौ उसका अनुपात में इस तरीके का। अब देखो यह सॉफ्ट होता है, इसमें थोड़ा सा काट करके इसी में देखो ये लगाया गया है टेपर। ये देखो सॉफ्ट का पूरा इस वाला भाग, मतलब ये वाला जो भाग होता है, ये वाला देख सकते हैं, ये वाला जो भाग है इसको दिखाया गया है यहाँ पे, जबकि यहाँ पे जो दिखाएगा वो ये वाला भाग दिखाया। तो ये चीज देखो इस तरह लगती है, जब इस तरह लग जाएगा तो यही दिखेगा आपका रेक्टेंगुलर sunk key. अब देखो इसका दूसरा जो प्रकार है, मतलब इसके बारे में और कुछ समझ लो पहले। यह जो होता है मध्यम, ध्यान देना, यह जो होता है मध्यम ट्विस्ट, ट्विस्ट लोड, मरोड़ भार के लिए यूज की जाती है, प्रयोग की जाती है। इसका जो टेपर रेशियो होता है एक रेशियो सौ में होता है, हमने बता भी दिया।
अब दूसरा आता है सेक आपका स्क्वायर, ध्यान देना, स्क्वायर sunk key. स्क्वायर में क्या होगा, इसके अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल जो होता है वर्गाकार होता है, स्क्वायर मतलब वर्गाकार होता है, तो वर्गाकार होगा इधर वाला। तथा यह भी मध्यम मरोड़ भार पारेषित करने, मतलब कम भार के लिए इसका यूज करते हैं। कैसे होता है यार बताता हूँ, ये देखो मान लो यही चीज है, ठीक है। तो गाइस यहाँ पे क्या करते हैं, मान लो यही चीज है और इस तरह देखो थोड़ा सा प्लेन है, इस तरफ थोड़ा सा ज्यादा है। तो गाइस देखो इस तरह अगर कर देंगे तब तो पूरा सम सम हो जाएगा, नहीं बनाएगा। तो यहाँ से थोड़ा सा देखो इधर ऐसे रहेगा, मतलब इधर नुकीला टाइप रहेगा, फिर जैसे जैसे इधर बढ़ते जाएंगे इसकी मोटाई बढ़ती जाएगी और एक तरफ यहाँ पे क्या होगा, इसका वर्ग के आकार का यहाँ पे दिखेगा आपको। अब गाइस तीसरी जो sunk key के अंतर्गत आती है वह है गाइस पैरेलल sunk key, मतलब समांतर शंख कुंजी। अब देखो क्या होता है, ये जो आपका अभी हमने दिखाया था sunk key ना, वही आपका सेम वाला फिगर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पैरेलल का जो आपका है, यहाँ पे पूरा देखो इस तरह के चारकोल फॉर्म में, मतलब किस तरीके से, जैसे आपने इरेजर देखा होगा ना, अभी मैं आपको दिखा दूं इरेजर, अब मैं एक सेकंड, ये देखो, ये देखो इरेजर आपको दिख रहा है ना का। तो गाइस यहाँ पे क्या करते हैं, ये देख सकते हो ये इस तरीके से है। तो यहाँ पे क्या करते हैं गाइस कि इसी तरीके से देखो बिल्कुल दिख रहा है, लेकिन इसका थ्री डी बनाया गया है। तो यही चीज गाइस आपकी होती है कि पैरेलल sunk कुंजी आपने मैंने दिखा दिया, अब पढ़ लो क्या होता है। यह टेपर नहीं होता है, पता चल गया पहले कि टेपर या नहीं होता। इसकी पूरी लंबाई में समान रहते हैं, पूरी लंबाइयां समान रहती है। यह तब प्रयोग की जाती है जब जोड़े जाने वाले भाग लंबाई की दिशा में फिसलते हों तथा छोटे मरेड़, मरोड़ भार के लिए स्थानांतरित, मतलब ट्रांसफर करने के लिए किया जाता है, मरोड़ भार के लिए। देखो इसमें कोई क्या बोलते हैं टेपर रेशियो नहीं होता, जबकि हमारी रेक्टेंगुलर शंख कुंजी में टेपर होता है वन रेशियो टू हंड्रेड में। जो आपकी शंख कुंजी का चौथा टाइप्स है वो दोस्तों है गिब हेड शंख कुंजी। अब आप समझ लीजिए कि गिब हेड शंख कुंजी क्या होती है। देखिए जो, जो आपका यहाँ पे दिखाया गया है, ये देखो शाफ्ट दिखाया गया है, मतलब शाफ्ट का मतलब क्या, ये चीज दिखाई गई है। अब गाइस ये चीज दिखाई गई है, ये शाफ्ट हो गया, मतलब ये तो आपका हब हो गया, इसको शाफ्ट मानते हैं। ये देखो आपका शाफ्ट हो गया, ये हब हो गया। करते क्या है, इस तरीके से डाल दिए। अब देखो ये फिसल रहा है, तो फिसल रहा है तो दोस्तों हमने क्या किया, हमने कुंजी बनाई एक रेशियो सौ में, लेकिन यहाँ पर एक क्या करते हैं हेड बना देते हैं, मतलब रेक्टेंगुलर कुंजी के समान ही है लेकिन यहाँ पे हेड रहेगा। देखो यही चीज अगर मैं इसको ऐसे फैला दूं और इसमें लगा दूं ये रुक जाएगा, और इधर क्या होगा एक रेशियो सौ में रहेगा, मतलब एक हेड बना रहेगा। देखो ये हेड टाइप का बना है ना ये चीज, तो इसी पे आकर रुक जाएगा, तो इसीलिए हेड बनाते हैं। क्यों बनाते हैं समझ लो। देखो दोस्त इसका मतलब क्या है यहाँ पे, इसका एक सिरा बड़ा बनाया जाता है जिसको हम गिब हेड के नाम से जानते हैं या कहा जाता है। इस कुंजी का टेपर रेशियो जो होता है एक रेशियो टू हंड्रेड होता है। इस कुंजी को लगाने व निकालने में बहुत आसानी होती है। गिब हेड संग कुंजी को जो लगाना है और निकालने में बहुत ही आसानी होती है। अब हम लोग जान लेते हैं गाइस कि वुड रफ शंख कुंजी क्या होती है।
आप देख सकते हैं कि वुड रफ शंख कुंजी जो है उसका फिगर डायग्राम जो चित्र है वो यहाँ बना दिया गया है। गाइस ये सॉफ्ट होता है और ये वुड रफ शंख कुंजी बना दी गई है। किस प्रकार का है? एक प्रकार का ये वृत्त आकार का बनाया जाता है, ध्यान देना वृत्त आकार का बना रहेगा तो इसके बीच में आधे से काट देते हैं और यहाँ पे लगा देते हैं। अब कब प्रयोग की जाती है वो देखो, इसके बारे में समझो। यह जो होता है अल्प मरोड़ के लिए मतलब यूज की जाती है, प्रयोग की जाती है। इस कुंजी का एक भाग जो होता है वो सीधा होता है तथा दूसरा जो कुंजी मार्ग में फिट होता है दूसरा भाग अर्धगोली होता है। मतलब देखो ना, ये कुंजी मार्ग में, कुंजी मार्ग में फिट होता है, ये देखो यहाँ पे जब आपका स्लॉट काट दिए जाएंगे तो इसका दूसरा भाग देखो ये गोली है जबकि ये क्या है, सीधा है। देखिए जो कुंजी सीट में फिट होता है, इसलिए कुंजी सीट को विशेष रूप से तैयार किया जाता है। यह कुंजी जो होती है कुंजी सीट में थोड़ा सा झुका हुआ होता है, थोड़ा सा क्या होता है, झुका हुआ होता है। अब देखिए अगला क्या है, फिदर शंख कुंजी। अब देखो यह इसका उपयोग कहाँ करोगे यार, समझो फिगर देख लो, ये क्या है, सॉफ्ट आपका मतलब सॉफ्ट है, ये आपका सॉफ्ट है। ये देखो यही चीज है, मान लो इसी को मान लो, कोई भी बात नहीं, इसके लिए मानेंगे तो अलग चीज होगी, दो चीज लेना पड़ेगा, तो ये चीज मान लो। अब इसको क्या करेंगे गाइस, ये आपका सॉफ्ट इस तरह रोटेट करता रहेगा। गाइस जब ये रोटेट करेगा आपका तो यहाँ पे देखिए क्या करेंगे, दो छिद्र कर देंगे, ये दो छिद्र कर देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर एक ये देखो पत्ती नुमा है, तो ब्लेड नुमा छोटा सा है, पत्ती नुमा, तो इसको यहाँ पे ला करके दो स्क्रू की मदद से हम क्या करेंगे, यहाँ पे कस देंगे, तो यह हमारा फिट हो जाएगा। और हमारा जो इस पर जो मतलब सॉफ्ट पर बहुत सारी चीजें लगी होती है तो वो चीज पुल्ली वगैरह तो वो सब चीजें से चलेंगी। तो वही चीज यहाँ पे बताया जा रहा है कि यह भी एक प्रकार की समांतर कुंजी ही होती है। इसको स्क्रू की मदद से दृढ़ता या तो कहे मजबूती से हम इसको क्या करते हैं, बांध देते हैं। सो गाइस इतना तो था सिर्फ हमारे शंख कुंजी के अंतर्गत, शंख कुंजी क्या होती है और उसके टाइप्स के अंतर्गत पूरे सिक्स और एक शंख कुंजी। अब हम लोग जान लेते हैं सैडल कुंजी क्या होती है, जो कि सिर्फ इसके दो ही टाइप्स हैं। सैडल कुंजियां जो होती है दोस्तों, इसके बारे में समझ लो क्योंकि ये दो प्रकार की होती है, तो आगे अभी मिलेगा आपको। देखो दोस्त, जो सैडल कुंजी होती है वे दो जोड़ बनाने के लिए मिलने वाले भागों में सिर्फ कुंजी मार्ग, ध्यान देना, सैडल कुंजी जो होती है जो जोड़ बनाए जाने वाले कुंजी मार्ग को काट करके लगाया जाता है। सैडल की शाफ्ट को केवल, सैडल की शाफ्ट को केवल बाहरी से स्पर्श करती है। कुंजी, ध्यान देना, इस कुंजी का प्रयोग वहां किया जाता है जहां पर शाफ्ट में कुंजी सीट काटना या कुंजी सीट को बनाना अवांछनीय होता है। अवांछनीय का मतलब ये हुआ कि वहां पर मना रहता है। क्यों ऐसा बताता हूं।
ये देखो, ये मान लो शाफ्ट है, ये मान लो हब है, तो इसमें लगा दिए भैया। अगर मैं कहूँ आप यहाँ पे कि दोनों को काटोगे, लेकिन काफ़ी देखो ऐसी कहीं काफ़ी चीज़ें आती हैं जहाँ पे इसको नहीं काट सकते। ऐसा इसलिए क्योंकि अगर इसमें स्लॉट कर दोगे, इसमें इसको थोड़ा कट कर दोगे तो इसकी मजबूती जो है, जो स्ट्रांगनेस इसकी है वो कम हो जाएगी। तो इस कारण से इसमें स्लॉट काटना मना रहता है। इस कारण से हम सिर्फ एक ही में, मतलब जो हमारा हब में, हब में खांचा काट करके और इसको लगा देते हैं कुंजी को। अब देखो यह जो कुंजियां होती हैं यह दो प्रकार की होती हैं। सबसे पहली कुंजी होती है फ्लैट saddle key. Flat saddle key Hindi में बोलते हैं चपटी सैडल कुंजी, ठीक है। और हेलो सैडल कुंजी यानी खोखली सैडल कुंजी। तो सबसे पहले फ्लैट वाला पढ़ते हैं, मतलब चपटी वाला। ये देखो फ्लैट मतलब चपटी और हेलो मतलब खोखली सैडल कुंजी। तो देखो जो ये दोनों है, समझ लो पहले फिगर की मदद से, दोनों कुंजियां तो बनाई गई हैं, लेकिन यहाँ पे क्या दिख रहा है, तो थोड़ा सा इसको प्रेस करके और इसमें कुंजी को लगा दिया, जबकि यहाँ कर्व फॉर्म में थोड़ा सा लगाया गया, बस अंतर यही होता है। देख लो बहुत अच्छा, आसान सा है, कुछ कठिन वाला बात नहीं है। देखो चपटी जो होती है यानी सैडल कुंजी में, सैडल कुंजी में सीट, सैडल जो चपटी सैडल कुंजी में सीट के स्थान पर शाफ्ट को हल्का सा चपटा कर दिया जाता है। चपटी में क्या करेंगे, जो शाफ्ट होगा उसको हल्का सिर्फ चपटा कर दिया जाता है, काटना नहीं है, ठीक है। खोखली सैडल कुंजी को शाफ्ट के सतह के वक्र के अनुसार, खोखली वाले में देखो हमने कहा ना शाफ्ट के सतह के अनुसार वक्रित कर दिया जाता है। देखो कर्व फॉर्म में कर दिया गया, बस इतना किया जाता है ताकि खोखली सैडल कुंजी जो होती है शाफ्ट की परिधि पर फिट हो सके, अच्छे से फिट सके, फिसले ना, काफी अच्छे से रहे, ये चीज बताया गया है। अब देखो तीसरी जो कुंजी थी दोस्तों, हम उसको जानते हैं कि टेंजेंट कुंजी क्या होती है। क्या होता है, ये देखो शाफ्ट बनाया गया है, इसमें बस ज्यादा कुछ नहीं होगा, 90 डिग्री पर लगाते हैं और दो कुंजियां इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, बस इतना अंतर है टेंजेंट कुंजी और, और बेसिकली सब जो कुंजियां थी। देखो यह कुंजी जोड़ों, जोड़ों को बोलते हैं युगलों या डुअल शेप का, डुअल फॉर्म में, में प्रयोग की जाती है। इसमें दो कुंजियां परस्पर 90 डिग्री के फिट में होती है, 90 डिग्री अंश पर होती है, जिससे दोनों एक दूसरे के विपरीत दिशा में, या इस तरफ मतलब एक इस तरफ रोकेगा तो एक इस तरफ रोकेगा, मतलब एक दूसरे के विपरीत दिशा में मरोड़ भार को पारेषित, पारेषित को इंग्लिश में बोलते हैं ट्रांसफर। मरोड़ भार मतलब जो हम आ, मतलब भार मतलब समझ रहे हो ना, जिस तरह इसमें बल लगाए तो मरोड़, इस तरह देख रहे हो ना घूम रहा है, तो मरोड़ भार पारेषित करती है। इसका जो प्रयोग होता है उच्च मरोड़ भार के लिए, मतलब जब हैवी लोड रहता है तो इस कुंजी का प्रयोग करते हैं, क्योंकि अगर ये की लगाएंगे तो वो फेल हो सकती है, लेकिन हम जब दो दो लगाएंगे तो फेल होने के कम चांसेस रहते हैं। ये देख सकते हो कुछ इस तरीके से। तो इस पर हम क्या करेंगे, दो कुंजियां एक इस तरफ लगा दिए यहाँ पे 90 डिग्री पे, तो एक यहाँ पे लगा देंगे। मतलब देखो मैं बता दूं, मान लो एक यहाँ पे लगा दिए, दूसरा यहाँ पे लगाओगे नब्बे डिग्री पर। फिर देखो अगली जो है टॉपिक और लास्ट टॉपिक है इस लेक्चर की, जो गाइस है कि spline on shaft क्या होता है। spline on shaft क्या होता है, फिगर बना लो, फिगर अच्छे से समझ लेना। ये देखो शाफ्ट तो बना दिया गया है और इस तरह डैश दिखा दिया अंदर संरचना को, यहाँ पर ऊपर करके इस तरह से चारों तरफ दिखा दिया, और इसको हम बोलते हैं spline on shaft. पिछले बोर्ड पेपर में यही क्वेश्चन पूछा था। तो यहाँ पे हालांकि कम मटेरियल्स लिखे गए लेकिन काम चल जाएगा क्योंकि और सब चीजें भी लिख दोगे तो। देखो क्या है कि जब अनेक जो अनेक कुंजियां शाफ्ट के साथ ही बनाई जाती हैं। अब देखो अभी यहाँ पे क्यों बनाया जाता है मैं बता देता हूं अभी। तो क्या है कि यहाँ पे जो शाफ्ट होगा, पहले से जब शाफ्ट को हम बनाते हैं तभी कुंजियां सब उसमें लगाए रहते हैं, कुंजियां शाफ्ट के साथ बनाए रहती हैं, और उनके अनुरूप जो खांचे होते हैं, हब जो होता है, हब मतलब शाफ्ट हो गया, इसमें देखो ऑलरेडी देख सकते हो यहाँ पे स्लॉट कटे हुए हैं, अभी दिख नहीं रहा होगा, कोई बात नहीं। यहाँ पे जो चीजें हैं गाइस वो अभी देख सकते हो, यहाँ पे थोड़ा थोड़ा कटा दिख रहा है। तो ये जो चीज अंदर की तरफ बनी है, तो लेकिन यही जितना अंदर की तरफ थोड़ा बाहर की तरफ बने तो एक प्रकार से कुंजी का काम करेगा। और देखो जब एक कुंजी का काम करेगा तो उसके अनुरूप इसमें खांचे कटे होंगे, ये जो हमारा हब है, तो क्या होगा कि ऐसे शाफ्ट को स्प्लाइन शाफ्ट कहते हैं, क्योंकि गाइस जब ऐसा रहेगा तो आसानी से बस इसमें लगा देंगे और हमारा फिट हो जाएगा। और पहले से कुंजी है भाई तो मजबूती रहेगी, तो जिस कारण से हम spline on shaft का हम इस्तेमाल यहाँ पे करते हैं। सो गाइस इस तरीके से आपने आज की इस वीडियो पंद्रहवां लेक्चर में इतनी सारी महत्वपूर्ण टॉपिक पे समाप्त किए। I hope आज का जो वीडियो लेक्चर था आपको पसंद आए होंगे। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, नए हो तो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि बहुत फ्यूचर में आने वाली अपडेट्स सभी में मतलब इंपॉर्टेंट वीडियोस लेक्चर आपको सबसे पहले मिल सके। छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी, इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें, क्योंकि वो भी इसका पूरा पूरा बेनिफिट उठा सके आने वाले एग्जाम्स में। Thanks for watching, good bye.